नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पे। बड़ी खबरें, मुख्य समाचार लेकर आए हैं। हर एक Breaking News आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो में जानेंगे बिहार की राजनीति में फिर एक बार यहाँ पे दोस्तों बड़ा भूचाल आने वाला है। क्या कुछ अपडेट है आगे जानेंगे। तो दूसरी तरफ दोस्तों जानेंगे झारखंड में यहाँ पे विधायकों की खरीद फरोख्त मामले को लेकर क्या कुछ जेएमएम का बयान आया है। दूसरी तरफ जानेंगे दोस्तों राहुल_गाँधी का बीजेपी पर जोरदार हमला। वहीं दोस्तों वरुण गांधी की बगावत, इस बार लिया है बड़ा फैसला। क्या कुछ दोस्तों खबरें हैं, विस्तार से जानने के लिए बने रहिए। पहली बड़ी खबर बताते चले। वहीं दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि 24 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन जीतेगा तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा be support India. Big breaking news Bihar से। बिहार की राजनीति के लिए तो एक बात बहुत ही प्रचलित है, जब लगे कि बिहार को यहाँ पे बिल्कुल स्थिर है और आप समझ गए तब बिहार आपको झटका देने वाला है। बिहार में फिर सियासी भूचाल आने वाला है। दोस्तों आरजेडी ने फिर बड़ा दावा किया है, बिहार में फ्लोर टेस्ट से पहले ही होगा बड़ा खेला। पार्टी ने कहा जीतन राम मांझी ही डुबो देंगे एनडीए की नाव। आरजेडी ने दावा किया कि हमारे नेता तेजस्वी यादव ने तो ऐलान कर ही दिया है कि खेला अभी बाकी है, समय का इंतजार कीजिए, समय पर हर चीज का हिसाब किताब होगा। दोस्तों तेजस्वी यादव पहले ही कह चुके हैं बड़ा खेला है और जल्द ही इसकी सुगबुगाहट भी देखने को मिलने वाली है। दोस्तों फ्लोर टेस्ट बाकी है, उससे पहले ही एनडीए को बड़ा झटका लग सकता है। वरुण गांधी की बगावत, जी हां दोस्तों तय हो गया, बीजेपी वरुण गांधी को टिकट नहीं देगी और ऐसी भी खबरें हैं कि वह लोकसभा चुनाव निर्दलीय लड़ सकते हैं। ऐसे में समाजवादी पार्टी उनके लिए सीट छोड़ सकती है। वहीं दोस्तों आप सभी को बताते चलें, वरुण गांधी जो कि बीजेपी के वर्तमान सांसद हैं, पार्टी की लाइन से हटके बयानबाजी कर रहे थे, जो कि यहाँ पे केंद्रीय नेतृत्व को नागवार गुजरा। भाजपा सांसद वरुण गांधी इस बार लोकसभा चुनाव निर्दलीय लड़ सकते हैं। भाजपा ने पीलीभीत और सुल्तानपुर सीटों पे अन्य प्रत्याशियों की तलाश भी शुरू कर दी है। ये सूत्रों ने बड़ी जानकारी दी है। झारखंड के पूर्व सीएम सोरेन की गिरफ्तारी पे कपिल सिब्बल जोरदार तरीके से मोदी सरकार पे भड़के हैं। भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ जब एक मौजूदा राज्य के मुख्यमंत्री को षड्यंत्र पूर्वक गिरफ्तार किया गया हो। हैशटैग रिलीज हेमंत सोरेन भी ट्रेंड कर रहा है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के मामले में कपिल सिब्बल ने बताया कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सुनवाई करने से इनकार कर दिया, जबकि ऐसे ही केस में गोदी पत्रकार अर्नब गोस्वामी, अमीश देवगन के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की। यहाँ पे दोस्तों सुप्रीम कोर्ट को भी यहाँ पे निशाने पे लिया है, कहें तो कपिल सिब्बल ने, और मोदी सरकार को तो घेरा ही है।
कपिल सिब्बल ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट हमारी बात नहीं सुनेगा तो आखिर बताइए हम कहाँ जाएँगे। ये अपडेट निकल के आई है दोस्तों। झारखंड में भारत जोड़ो न्याय यात्रा इस दौरान सीएम चंपाई सोरेन भी राहुल गांधी साथ नज़र आए। राहुल गांधी ने मोदी सरकार को निशाने पे लिया। राहुल गांधी ने कहा कि आजकल प्रधानमंत्री कहते हैं देश में सिर्फ़ दो जातियाँ हैं, अमीर और गरीब। जब ना कोई पिछड़ा है, ना कोई दलित है और ना ही कोई आदिवासी तो फिर इतने सालों तक मोदी जी ने खुद को ओबीसी क्यों कहा? इसीलिए अब इधर उधर की बातें नहीं, गिनती होगी। सामाजिक आर्थिक न्याय दिलाने के लिए गिनती होगी। जातीय जनगणना की बात कही है। उन्होंने कहा कि कमजोरों और वंचितों को मुख्य धारा में लाने के लिए गिनती होगी। भाजपा सरकार अपने दिन गिने, जातिगत गिनती हम कराएँगे। अखिलेश यादव ने दोस्तों जोरदार तरीके से ईडी और बीजेपी को घेरा है। कहा कि ईडी थाने की पुलिस जैसे काम कर रही है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सीएम अखिलेश यादव बाराबंकी पहुँचे थे। यहाँ उन्होंने बीजेपी पर चुन चुनकर वार किए। अखिलेश ने कहा कि भाजपा के लोग पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक से घबराए हुए हैं। इसी घबराहट की वजह से ही भाजपा अपने सभी सांसदों के टिकट काटने जा रही। उन्होंने कहा कि जिस देश में 80 करोड़ लोग फ्री राशन देना पड़ रहा हो, वह देश खुशहाल कैसे होगा? अखिलेश यादव ने ईडी को थाने की पुलिस बता डाला। वहीं इलेक्ट्रॉनिक मशीन को लेकर अखिलेश यादव ने कहा कि जब भाजपा हटेगी तभी इस प्रकार की मशीनें भी हट जाएँगी, क्योंकि विकसित देश भी बैलेट पेपर से ही वोटिंग कराते हैं। ऐसे में बीजेपी सिर्फ़ इन मशीनों के दम पर ही चुनाव जीतती आ रही है, इसीलिए बैलेट पेपर से मतदान होना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर बीजेपी नहीं हटाती है इन मशीनों को तो जब ये 80 हारेंगे तो ये मशीनें अपने आप हट जाएँगी और इनकी जगह बैलेट पेपर आ जाएँगे। दूसरी तरफ़ दोस्तों, अरविंद केजरीवाल के खिलाफ ईडी अदालत पहुँच गई है। दिल्ली की राउज एवेन्यू अदालत में ईडी शिकायत दर्ज करवाकर कहा कि अरविंद केजरीवाल समन देने के बाद भी पेश नहीं हो रहे हैं। कोर्ट इस मामले पर सात फरवरी को सुनवाई करेगी। ईडी अरविंद केजरीवाल को पाँच समन भेज चुकी है, जिसको केजरीवाल ने गैर कानूनी बताया और पेश नहीं हुए। अभी बता दें दोस्तों, अगर ईडी जल्द ही केजरीवाल को गिरफ़्तार करती तो देश में विरोध होता, इसीलिए ईडी ने कानूनी रास्ता अपनाया है, क्योंकि अभी ही झारखंड के पूर्व सीएम सोरेन को गिरफ़्तार किया गया था। ऐसे में ईडी जल्दबाजी नहीं करना चाहती है, इसीलिए कोर्ट का सहारा ले रही है। ये अपडेट निकल के आई दोस्तों। तो दूसरी तरफ़ कांग्रेस पार्टी दिल्ली के रामलीला मैदान में न्याय संकल्प कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया। और इस अवसर पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। खड़गे ने अपने संबोधन में केंद्र की मोदी सरकार पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि सबका साथ, सबका विकास तो मोदी ने नारा दिया था बस, लेकिन उन्होंने सबका सत्यानाश कर दिया है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम मोदी पर यहाँ पे जोरदार निशाना साधा है।
दिल्ली पुलिस ने सीएम केजरीवाल को दिया है नोटिस, कहा तीन दिन में बताएँ उन सात विधायकों के नाम जो बीजेपी के संपर्क में थे। जी हाँ दोस्तों, विधायकों की खरीद फरोख्त का मामला दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और उनकी आम आदमी पार्टी के नेताओं की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। कभी ईडी शिकंजा कस रही है तो कभी दिल्ली पुलिस से उनका सामना होता है। अब दिल्ली पुलिस ने सीएम केजरीवाल को नोटिस दिया है। यह मामला आपके कुछ विधायकों से जुड़ा है। कुछ दिन पहले सीएम ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा था, बीजेपी ने उनके कुछ विधायकों को पैसों का ऑफ़र दिया था। अब इस मामले में दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच हरकत में आ गई है। दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच के अधिकारियों ने सीएम केजरीवाल के आवास पर उन्हें एक नोटिस पकड़ाया है। आम आदमी पार्टी के सात विधायकों की बीजेपी द्वारा खरीद फरोख्त का प्रयास किए जाने के उनके आरोपों पर तीन दिनों के अंदर उनसे जवाब मांगा है। ये अपडेट निकल के आई दोस्तों, अगली अपडेट की ओर बढ़ते हैं। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को बड़ी राहत पीएमएलए कोर्ट से मिली है। फ्लोर टेस्ट में शामिल होने की इजाज़त मिल गई दोस्तों। बिग ब्रेकिंग न्यूज़, ईडी को झटका लगा, ईडी विरोध कर रही थी उनके फ्लोर टेस्ट में शामिल होने को लेकर। गौरतलब है, हेमंत सोरेन एक विधायक हैं और वह फ्लोर टेस्ट में शामिल होंगे, जिससे कि सरकार आसानी से बहुमत पा ले। अभी तक हेमंत सोरेन के मामले पर फैसला नहीं आया, इसीलिए उनकी विधायकी बनी है दोस्तों। और इस पूरे मामले पर यह ताजा अपडेट थी। सभी बड़ी खबरें आप तक पहुंचाई हैं। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।